ठंड बढ़ रही है समे मुसाफिर लोग ठंड का शिकार होते हैं सेकलों लोगों के पास ठंड से बचने के लिए उनके पास उनी कपड़े और कंबल नहीं होने से ठंड से मरते हैं गरीब और लाचा लोग ही ठंड का शिकार होते हैं शहर में शीत लहर है, मुसाफिरों को राद बड़ी मुश्किल से निकालनी पड़ती है, गरीबों को ठंड से बचनी के लिए वाड़ी के जनारधन भगत ने पिता उत्तम राव कर्चरूजी भगत पूर्णे तिथी के दिवस पर फिजूल खर्चा ना करती हुए जरूरत मन लोगों को कंबल का विद्रन कर सामाजिक दायत्वन निभाया, मीठा नीम, यश्वंत स्टेडियम, धंतोली, शनी मंदर के साथ सडकों में किनारे बसेरा करनी वाले ऐसे 50 लोगों को भगत परिवार ने कंबल बाटे, बीते 5 सालों से भगत परिवार इस तरह का उक्रम नि लोग जनम दिन मृत्यू दिवसवल लाखों का फिजूल खर्च करते हैं, लेकिन मैं इस परंपरा को तोड़ना चाहता हूँ, अपने देश में आज भी गरीबी है, अपने माता पिता का जनम दिन हो मृत्यू दिन, उस दिन पर गरीबों को दान कर मनाना चाहिए, मैं 5 साल से यह उपक्रम कर पिताजी कुछ रुद्धांजली अरपित करता हूँ, सभी लोगों ने इसी तरह करने का आहवान भी भगत सिंगने किया, इस मौके पर जनारधन भगत, देवानन भगत, अनुराग भगत, तन्वी भगत, रजनी भगत, रजनी भगडे उपस्तित थे जालोका नाके आवस्यक्ता है, जी आपलेकट जासता है, त्या पन दिल्ले पाजी, मुन गर्जे नुशार याई हिवाडा मदे, थंडी जाफार कड़ा का आए, या नाकपूर मदे, तो बरेश ठीकाने आमी चवका-चवका मदे जाओं, जी आम चे बांदो आए तो, जैन जानना जानना आवस्यकता है, त्यनना त्यनना ब्लांकेट वाटप के लिए, आनी विश्यस मंजे, आमी एक गरिब घरायने तुना लेवा, त्या गरिब घरायने आए, प्रत्तिकाने जार गरिब जान लक्षा ठेवली, तो कुटलाय मनुच भूका रायनार नही, कोना है अनना वस्तरा येचे शिवर आनार नही, मनुण एक कंसेप्प मनुण, आमी जन्ते लहे सांगी, बाबा अपलेकर जासता है तो निच्ची तस गरिब लोकाने दान करा, येचा पीक्षा मोटो कारे असुश्यकत नही, येवड़ा मला सांगा वट्टे वाडिसाइन बीसेन न्यूस के लिए स्वारप पाटल की रिपोर्ट